जो सब चीज़ घर में बनाने के लिए ज़्यादा टाइम लगता है, हम उसको कभी भी ट्राई नहीं करते हैं। Ragi idli भी उनमें से एक है, जैसे कि उसका प्रोसेस थोड़ा लंबा रहता है, फर्मेंट होके बैटर फिर उसको इडली बनाने तक। ये इंस्टेंट Ragi idli है। ये जो Ragi idli है, इसको हम बस आधे घंटे के अंदर बना के तैयार कर सकते हैं। एक Ragi idli को मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हो अंदर से पूरा जाली दिखाई दे रहा है और सब बन के तैयार हुआ है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। Ragi idli के लिए बैटर तैयार करने के लिए पहले हम ले लेंगे रागी का आटा। ये रागी का आटा 1 cup, इसमें हम मिक्स करेंगे आधा cup Rava या Sooji. आप अगर इसको बारीक वाला लेते हो तो और भी अच्छा है। जितने क्वांटिटी में हमको रागी का आटा लेना है, आधे क्वांटिटी में रवा लेना है। उसके बाद आधा चम्मच इसमें ऐड करेंगे नमक। 1 cup ले लेंगे ताज़ा दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, ताज़ा वाला अगर आप डालते हो तो इडली और अच्छे से बन के तैयार होता है। 1 cup मैंने यहाँ ले लिया है। अभी हम सारे चीज़ को मिला देंगे। इतनी दही में तो बैटर बन के तैयार नहीं होने वाला है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे पानी। सब चीज़ का आजकल एक इंस्टेंट तरीका रहता है। अगर हमारे पास प्रॉपर वे में करने के लिए टाइम नहीं है तो सब चीज़ को हम इंस्टेंट तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। उनमें से एक है ये Ragi idli. अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जितनी क्वांटिटी में पानी ज़रूरत होगा उतनी क्वांटिटी में डालेंगे। मैं यहाँ आधा cup पानी ले रही हूँ और आगे अगर ज़रूरत हुआ तो डालेंगे, नहीं तो इसमें अगर बैटर बन गया तो और पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। सारे चीज़ को अच्छे से मिला देंगे। Ragi idli के लिए ये जो घोल हम बना रहे हैं ये प्रॉपर कंसिस्टेंसी में आ चुका है, आप देख सकते हो। इसमें और पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम बैटर को कवर कर देंगे। 20 मिनट तक इसको रेस्ट लेने देंगे। इडली बनाने के लिए इडली मेकर में एक गिलास पानी ले लेंगे। इडली मेकर को कवर कर लेंगे। फ्लेम को ऑन कर देंगे और स्लो फ्लेम में पानी को गर्म होने देंगे। इडली को बनाने के लिए इडली मोल्ड ले लेंगे। ये जो इडली मेकर आपने देखा है इसमें एक साथ 16 इडली बन के तैयार होता है। तो पहले जितना भी इडली बनाने के लिए सांचा है उसको हम ग्रीस कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा ऑयल डाल के उसको अच्छे से ब्रश में इसको चारों तरफ फैला के ग्रीस करना है। और चारों जो इडली का इस तरीके का मोल है सबको पहले मैं ग्रीस कर लूँगी, बाद में इसमें बैटर डालेंगे। 20 मिनट हो चुका है तो अभी हम बैटर को चेक करेंगे। बैटर को थोड़ा सा मिला देंगे। अभी भी इडली के लिए जो घोल हमने बनाए थे प्रॉपर कंसिस्टेंसी में है, इसमें पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ हम 1.5 चम्मच ऐड करेंगे इसमें रिफाइंड तेल। तेल डालने से इडली ड्राई नहीं होता है, सॉफ्ट और थोड़ा सा ऑयल इसमें रहता है तो अच्छे से बन के तैयार होता है। सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार फिर से हम मिला देंगे।
फर्मेंट करने के लिए इसको हम डालेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। एक चम्मच ले लेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। फिर से एक बार सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला देंगे। आप चाहे तो इनो फ्रूट सॉल्ट के बदले ले सकते हो खाने का सोडा। खाने का सोडा अगर आपको लेना है तो आप आधा चम्मच ले सकते हो। अभी हमारा रागी की इडली के लिए बैटर बन के तैयार हो गया है। बैटर को इडली के सांचे में डाल देंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, थोड़ा सा जगह ऊपर से रखना है क्योंकि स्टीम होने के टाइम ये ऊपर तक आ जाएगा। जितने भी सांचा है, चारों है, सब में से सेम तरीके से पहले हम बैटर को डाल के तैयार कर लेंगे। फिर इसको ऊपर ऊपर हम ले लेंगे। एक इडली के ऊपर दूसरा इडली को नहीं रखना है, थोड़ा सा गैप देना है। जैसे कि आपको जहाँ इडली नीचे वाला है उसको छोड़ के थोड़ा अलग जगह पे दूसरा वाला सांचा को रखना है। सेम तरीके में चारों सांचे को हम ले लेंगे। अभी हम इसको स्टीम करने के लिए ले लेंगे। जो पानी हमने गर्म करने के लिए रखे थे, पानी अब गर्म हो चुका है। तो इडली स्टैंड के अंदर हम इडली की सांचे को रख लेंगे। इडली स्टैंड को कवर करेंगे। 10 मिनट बस इसको आ, हम स्टीम देंगे और स्लो मीडियम फ्लेम में देंगे, ज़्यादा नहीं कुक करना है। 10 मिनट हो चुका है तो अभी हम चेक करेंगे। आप देख सकते हो रागी का इडली अभी बन के तैयार है और बहुत बढ़िया ये दिख रहा है। इडली स्टैंड से ये जो सांचा को निकाल देंगे, 4-5 मिनट छोड़ के फिर इसको निकालेंगे इडली को। अभी इडली गुनगुना है, सांचे से हम एक स्पून में निकाल देंगे इडली को। बहुत ही बढ़िया बना हुआ है और सॉफ्ट भी बना है, आप देख सकते हो। सारे इडली को मैंने एक ट्रे में ले लिया है। प्रॉपरली बन के तैयार हुआ है। इसका साइज भी ठीक है और जाली भी दिख रहा है। तो एक को तोड़ के हम चेक करेंगे। आप देख सकते हो इडली कितना स्पंजी बन के तैयार हुआ है। ये recipe आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छा बनता है। इंस्टेंट कुछ बनाना है तो इसको आप ट्राई कर सकते हो और हेल्दी भी है। बच्चों की टिफ़िन हो या शाम का नाश्ता, इवन ब्रेकफास्ट और डिनर के लिए भी ये एक बहुत ही बढ़िया recipe है। ये वाला recipe आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और recipe के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे Hindi recipe के लिए मेरे पेज को लाइक करें और फॉलो ज़रूर करें।